क्या आपको भी बहुत तेज गुदगुदी मैसूस होती है अगर हाँ तो ये वीडियो आपको एंड तक जरूर देखने चाहिए कुछ जगाओं पर ही जादा गुदगुदी क्यों मैसूस होती है और हम कुद को गुदगुदी क्यों नहीं गर पाते वेल हमारे शरीर के कुछ हिस्से जैसे पेट या पैरो के नीचे के हिस्से में जादा गुदगुदी इसलिए मैसूस होती है क्योंकि वो जगाँ बहुती कम हड़ियों से स्तुरक्षित होती है इसलिए वो ज़दा संसेटिव और नरम होती है जिस वज़़े से हमें उन जगाव पर टच जादा फील होता है जिस अगर आपके पेट के किनारे गुदगुदी की जाए तो आपको तुरंथ हसी आ जाएगी पर वहीं गुदगुदी अगर आपके सर के उपर किया जाए तो आपको हसी बिल्कुल भी ने आएगी गुदगुदी का response किसी दूसरे के द्वारा अचानक करे जाने पर ही जादा महसूस होता है पर खुद से करने पर नहीं होता है क्योंकि जब आप खुदको गुदगुदी करने वाले होते हो तो brain को ये बात already पता होती है उसके लिए ये कोई अचानक आक्शन नहीं होता है और वो आपके खुद से तट से वाकिव रहता है जिस वज़ा से उसे कोई खत्रा या सर्प्राइज महसूस नहीं होता है ऐसे ओल भी डेली फैक्ट से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल वन विजन को इंस्टाग्राम पर फॉलो और यूट्यूब पर सब्सक्राइब भी जरूर कर